धोरण 10 विशय, सामाजिक विग्ण्यान, प्रक्राण 10 भारत, कुरुषी विद्यार्थि मित्रों, प्राचिन काल्थिक कुरुषी भारतना मूटा भागना लोकोनी आर्थिक प्रवरुत्ती रही छे आजे पन भारतनी अर्थव्यवस्थानों मुख्य आधार क्रूशी रहयो छे खेती भारतनू एक महत्वनू संसाधन छे श्रम शक्तीना लगभग साहिं टका लोको खेती कारे मा जोड़ायेला छे भारतना लोकोने मात्र खोराग पूरो पाड़वा उप्रांत उद्योगो माटे विवित प्रकारनों काचो माल पण खेती माथीज मले छे राष्ट्रे उद्पादन मा क्रूशी नो लगभग 22 टका हिस्सो छे निकास मा पण खेती पाको अने खेती पैदाशोनों लगभग अढ़ार टका हिस्सो छे जनाथी देश ने दर वर्षे विदेशी हुंडियामन प्राप्त थाई छे भारती ये अर्थ व्यवस्था मुख्यत्वे खेती पर आधारित छे आम भारत एक कुरुशी प्रधान देश छे फल्द्रुप मैदानों बारे मास पाक लई शकाय तेवी अनुकुण आबो हवा सिंचाई कुशल अने महनतु खेडुतो वगेरेने लिधे भारतना मोटा भागना विस्तार मा बेके तेथी वधु पाकनू वावेतर करी शकाय छे तेम छता भारतमा खेती ख्षेत्रे पूर्तो विकास साधी शकायो नथी भारतनों खेडुत एकंदरे गरीब अने निरक्षर छे सिंचाईनी अव पूर्ती सगवड अनियमित अने अनिश्चित वर्साद वधारे वस्ती, कुटुम्नू मोटूं कद, नाना कदना खेतरो, प्रयोग शिल्ता प्रत्यनू उदासीन वलन, रासायनिक खातर, सुधारेला बियारण, आधुनिक यंत्रो अने वैग्णानिक क्रुशि पधतीनो ओछो उप्योग शिक्षित वर्गनू खेती मा न जोडावूं, तैमज समाज मा खेतीनो कहवातो उतरतो दरज्जो, वगेरेने लिधे वैश्विक उत्पादन सामे भारत मा उत्पादन प्रमाण मा ओचुँछे, खरे खर्तो खेती ए महत्वनो व्यवसाई छे क्रुशी प्रकारों, भारतना लोकोनी सामाजिक आर्थिक स्थिती, राष्ट्री राजनीती अने भारतनू समग्र अर्थतंत्र, खेती साथे जोडाएलूं छे सिंचाई पद्धती, खेत पैदाशो, आर्थिक वल्तर जेवी बाबतोंना आधारे, खेतीना प्रकारों पाडवामा आवे छे जेमानों पहलो प्रकार छे, जीवन निर्वाह खेती आजादी पछी आयोजन पंचनी अनेक खेत विकास योजनाओ अमलमा लाववा छता पण, भारतना खेडुतनी आर्थिक स्थिती आजे पन प्रमाणमा नबली छे नाना कदना खेतरों मां मोंगा बियारणों, खातर, अने जन्तु नाशकोंनों उप्योग करवो पोशाय तेम नथी खेतर मां थतु अनाजनु उत्पादन, पोताना परिवार ना उप्योग जेटलूंज थाये छे जे तेना कुटुम ना भरण पोशन माज वप्राई जाये छे तैने जीवन निर्वाह खेती के आत्म निर्वाह खेती कहे छे आथी भारतिय खेती आजे पन मोटा भागना विस्तार मां जीवन निर्वाहनी प्रोरुत्तिज गणाये छे बीजो प्रकार छे सुकी खेती वर्साद ओचो पड़े छे सिंचाईनी अपूर्ती सगवड अने मात्र वर्साद पर आधारित होई तिवा विस्तारों मां मात्र जमीन मां संग्रहायेला भेजना आधारे एकज पाक लेवामा आवे छे तैने सुकी खेती कहे छे अहीं जुवार, बाजरी अने कठोल जिवा पाणी नी ओछी जरुर्यात वाड़ा पाको नी खेती थाई छे गुजरात ना भाल प्रदेश मां चोमासूं पूरु थायाबाद भेजवाली जमीन मां आ रिते घौं अने चणानों पाक लेवामा आवे छे त्री जो प्रकार छे आरद्र खेती ज्या वर्सादनों प्रमाण वधु छे अने सींचाई नी सगवड़ पन वधु छे तिवा विस्तारों मां आरद्र इटले के भीनी खेती करवामा आवे छे वर्साद न पड़े के ओछो पड़े त्यारे सींचाई द्वारा वर्ष मां एक करता वधु पाक लई शकाई छे जेमां डांगर, शेरडी, कपास, घौं अने शाकभाजी नी खेती कराई छे खेती नो चोथो प्रकार छे, स्थडान्तरित खेती, एटले के जुम खेती, आ प्रकार नी खेती मां जंगलों मां व्रुक्षों ने कापी ने, तैने सलगावी ने जमिन साफ करी, त्यां खेती कराई छे अहीं बे त्रण वर्ष खेती कराई छे, जमिननी फल्द्रुप्ता घटता, आ विस्तार छोडी दैने बीजी जग्याए आ जिरीते खेती शरू करवामा आवे छे तैने जुम खेती पण कहे छे, आ खेती मां धान्य पाक के शाक भाजी उगाडाई छे, आ खेती मां उत्पादन खुब ओछुँ थाई छे खेती नों पांचमों प्रकार छे, बागायती खेती, बागायती खेती एक खास प्रकारे थती खेती छे, एमा रबर, चा, कौफी, कोको, नाडियेर उप्रांत, सफर्जन, खेती, संत्रा, द्राक्ष, आमळा, लिम्बू, खारिक इटले के खलेला वगेरे फळोनी खुबज मावजत साथे खेती कराये छे आ प्रकारनी खेती मा वधु मूडी रोकाण, कुशलता, तकनीकी ग्ञान, यंत्रो, खातर, सेंचाई, परिरक्षण, संग्रहन, अने परिवहननी परियाप्त सुविधा होवी जरुरी छे खेती नो छट्ठो प्रकार छे, सघन खेती, ज्या सीचाईनी सुविधा वधी छे त्या रासाणिक खातरो, कीट नाशको, अने विविद प्रक्रियामा यंत्रो ना व्यापग उप्योग थी खेती मा यांत्रिकी करण आवी गयूं छे आ प्रकारे थती खेती ने सघन खेती कहे छे, अने आ खेती मा रुकडिया पाकोनू वावेतर वधारे कराये छे अहीं हेक्टर दीठ उत्पादन मा खुबज वधारो थैल छे, अने आहे प्रकार्नी खेती हेठलनो वावेतर विस्तार सतत वधतो जाये छे आ खेती मा आर्थिक वल्तरने महत्व अपातु होआ थी, तेने व्यापारी खेती पन कहे छे क्रुशी पध्धतियो, भारतमा सजीव खेती, टकाव खेती, इटले के पोशन ख्षम खेती, मिश्र खेती, वगेरे विविद खिद पध्धतियो प्रचलित छे सव प्रथम आपने सजीव खेती वीशे माहिती मेडविये जे प्रमाणे रासायनिक खातर अने कीट नाशकोंनों वप्राश थै रहो हतो, तेना थी रसायनोंनी नुकसान कारक असरों पन धीरे धीरे वर्तावा लागी छे अनाज, शाक भाजी तथा फड़ों मा रसायनों अने जन्तू नाशकोंनी हाजरी ने लिधे लोकोंना स्वास्ते पर तेनी विपरीत असर थै छे पर्या वरण परपण भारे नुकसान थयूं छे जमीननी उत्पादकता अने फर्दरुपता घटाडवा लागया जेना कारणे लांबा समय पछी आ जमीन मा थी पाकनू उत्पादन अने गुणवत्ता बन्ने घटी गया सजीव खेती एटले खेती नी एवी पद्धती जेमा यूरिया के बीजा कोईपण प्रकार ना रासायनिक खातरो अने जन्तु नाशकोंनों उप्योग करवामा आवतो नथी पाकना पोशन माटे चानियू खातर अलस्यानू खातर कमपोस्ट खातर वगेरे तथा पाक रक्षन माटे गव मूत्र लिमडानू द्रावण छाश वगेरे वापरवामा आवे छे सजीव खेती इटले के जयविक खेतीनी पैदाशो पोशन युक्त होई छे एमा कुद्रती, स्वाद, मिठाश अने सोडम होई छे तेमा वधू, खनीज, विटामिन अने जीवन शक्ती आपता तत्व होई छे जयविक खेत पैदाशो नी अत्यारे खुबज मांग छे इटले खेडूतने वर्तर पण सारू मले छे विद्यार्थी मित्रो, हवे आपने टकाउँ खेती विशे माहिती मेडविए टकाउँ खेती आ खेती मां जमिननी फल्दुप्ता लांबा समय सुधी जलवाई रहे ते माटे पाक नी फेर बदली पोशन माटे रासायनिक खातर नो जरुर्यात पुर्तोज उप्योग कीटक अने निंदल नियंत्रन माटे जन्तु नाशकोंने बदले जयविक नियंत्रन जल संरक्षण वगेरे बाबतनी विशेश कारजी लिवामा आवे छे विद्यार्थी मित्रो हवे आपणे मिशर खेती विशे माहीती मिलविए मिशर खेती आ खेती मां केती नी साथे साथे पशुपालन मरगा बतका उचेर मधमाखी अने मत्से उछेर जेवी प्रवरुती करवा माँ आवे छे। आ कोठा द्वारा समझीए, खरीफ पाक, एटले के चौमासु पाक, जैमा, चौमासामा लेवामा आवता पाक ने खरीफ पाक कहे छे, खरीफ पाक नो समय, जून जुलाई थी, ओक्टोबर नवेंबर सुधीनों है छे, डांगर, मकाई, जुवार, बाजरी, कपास, तल, मग फडी, अने मठ मग वगेरे खरीफ पाक छे, हवे आपने रवी पाक विशे माहिती मेडविये, रवी पाक, शियाळू पाक, शियाणामा लेवामा आवता पाक ने रवी पाक कहे छे, पाक नों समय, ओक्टोबर नवेंबर थी, मार्च एप्रिल सुधीनों होई छे, घौं, चणा, जव, सरसव, राइडो, अलसी, वगेरे रवी पाक छे, हवे आपने जायद पाक विशे माहिती मेडविये, जायद पाक, इटले के उनालू पाक, उनालामा लेवामा आवता पाक ने जायद पाक कहे छे, पाक नों समय, मार्च थी जुन सुधीनों होई छे, डांगर, मकाई, मगफडी, तल, बाजरी, तथा तर्बूच, काकडी, शकर टेटी वगेरे जायद पाक छे, विद्यार्थी मित्रो, हवे आपने मुख्य क्रुशी पाक विशे माहिती मेडविये, मुख्य क्रुशी पाक, भोगोलिक परिस्थिती, आबोहवा, जमीननी विविद ता, अने वर्सादना प्रमाण मा रहेली भिन्नताने कारणे, भारतना जुदा जुदा भागो मा विविद प्रकारना पाकोनू वावेतर करवामा आवे छे, विद्यार्थी मित्रो, भारतमा थती मुख्य क्रुशी पैदाशो, अने तेना उदाहरण तमे आक उठा द्वारा समझी शक्षो, जेमा सव प्रथम आपने, धान्य पाक विशे माहिती मिडविये, धान्य पाक, भारतमा कुल वावेतर विस्तारना लगभग 35 टका विस्तार मा धान्य पाकनी खेती थाई छे, अने कुल उत्पादनना आश्रे 50 टका उत्पादन धान्य पाक माथी मले छे, मुख्य धान्य पाक आ मुझब छे, डांगर ए आपनों सवथी महत्वनों धान्य पाक छे, विश्वनी मोटा भागनी वस्ती अने भारतनी लगभग 8 वस्ती खोराक मा चोखानों वप्राश करे छे, डांगर ना उत्पादन मा विश्वमा चीन पछी भारत बीजा क्रमे छे, भारतना कुल वावेतर विस्तार ना चोथा भाग पर डांगर रूपवामा आवे छे, डांगर ए उश्णा कटी बंधी अपाक छे, वधु उत्पादन माटे गरम अने भेजवाडी आबो हवा, लगुतम 20 अंश सेल्सियस तापमान, नदियोंना कापनी फल्दरूप जमिन अने 100 सेंटिमीटर के ते थी वधु वर्साद जरूरी छे, उच्छा वर्साद वाड़ा विस्तारो, पंजाब, हरियाना अने उत्तर प्रदेश माँ सींचाय थी आ पाक लेवाई छे, डांगर नी खेती मां मानव श्रमनी वधु जरूरियात रहे छे, पस्चिम मंगाल, तमिल नाडू, आंधर प्रदेश, तेलंगाणा, बिहार, उडिशा तेना मुख्य उत्पादक राजियो छे, पस्चिम मंगाल, उत्तर प्रदेश, आंधर प्रदेश, बिहार, उडिशा, तथा तमिल नाडू, वगेरे राजियो मां वर्ष मां बे के त्रण वार पाक लेवाई छे, गुजरात मां सूरत, तापी, पंजमहाल, अमदावाद, खेडा, आनंद, वलसाड, वगेरे जिल्ला मां डांगर नू वावेतर थाये छे, डांगर, ए पाणी नी वधू जरुर्यात वाळो पाक होवा छता, डांगर ना खेतर मां सतत पाणी भरी राखवाने बदले, फुवारा पध्धति थी सिंचाई करीने, उच्छा पाणी थी पन डांगर नो पाक लेवामा आवे छे, हवे आपने घौं विशे माहिती मेडविये, घौं, डांगर पछी घौं ए आपना देश नो बीजो महत्वनो धान्य पाक छे, भारत नी एक तुरुतियांश खेत भुमी पर घौं नी खेती करवामा आवे छे, ते देश ना उत्तर पश्चिम भागमा वस्ता लोको नो मु काली के फल्दरूप गोराडु जमिन अने 35 सेंटीमिटर वार्षिक वर्साद जरुरी छे, सिंचाएनी मदत थी ओचा वर्साद वाला भागमा पण घौं उगाडवामा आवे छे, 100 सेंटीमिटर थी वधू वर्साद वाला विस्तारों मा घौंनू वावेतर थतो न थी, घ हरियाली क्रांती बाद घौंनू उत्पादन लगभग बम्णू थयूं छे, घौंनी खेती मुख्यत्वे, पंजाब, हरियाना तथा पश्चिमी उतर प्रदेशमा थाये छे, देशमा कुल घौं उत्पादनना बेतरुत्याउश भाग आ राज्योंनों हए छे, आ राज्य मा सिंचाईनी सगवड होवा थी, त्या हेक्टर दीठ उत्पादन वधारे थाये छे, पंजाब मा नहरोना पाणी ने लिधे घौंनों विपुल पाक थाये छे, एटले तो पंजाब ने घौंनों कोठार कहवामा आवे छे, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, मह पस्चिम बंगाल वगेरे राज्यो मा पन घौंनों वावेतर थाये छे, गुजरात मा भाल विस्तार मा भालिया घौं थाये छे, आउप्रांत महसाना, राजकोट, जुनागड, खेडा मा घौं थाये छे, रुजिन्दा खोराक मा वप्राता, सर्व प्रकारना अनाज मा घ घौं श्रेष्ठ छे, घौंना लोट माथी, रोटली, भाकरी, सेव, शीरो, लापशी, लाडू, सुखडी, पाउं, पूरी, केक, बिस्किट वगेरे अनेक वानगियों बने छे, विद्यार्थि मित्रों बधा प्रकारना अनाज करता घौं मा पौश्टिक तत्वों वधा जारे छे, आथी जिघौं अनाजनो राजा गणाए छे, जुवार, बाजरी, मकाई अने जव, ए भारतमा उगाडवामा आवता, मुख्य जाडा धान्य छे, हवे आपने जुवार विशे जानिये, जुवार, डांगर अने घौं पछी, जुवार, ए भारतमा सौथी जुवार, खरीफ अने रवी पाक छे, 25 अंच थी, 30 अंच सेल्सियस तापमान, 50 सेंटीमिटर जेटलो वर्साद, काली अने गोराडु जमीन अनुकूल गणाए छे, महरास्ट्र, करनाटक, आंध्र प्रदेश, तमिल नाडो, गुजरात वगेरे राज्यों मा वधारे उत्पादन थाये छे, गुजरात मा जुवार नू सवथी वधु वावेतर, सूरत अने तापी जिल्लामा थाये छे, जुवार, लीला पशुचारा तरीके विशेश वपराये छे, विद्यार्थी मित्रो, हवे आप बाजरी विशे माहिती मेलविये, बाजरी, बाजरी ए श्रम जीवियोंनू धान्य गणाये छे, 25 अंश्थी 30 अंश सेल्सियस तापमान, 40 थी 50 सेंटिमीटर वर्साद, हलकी रेताल जमीन मा ए सारी रिते उगे छे, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश अने महराष् वगेरे तेना मुख्य उत्पादक राजियो छे, गुजरात मा बाजरी ना वावेतर मा बनास काठा जिल्लो मोखरे छे, विद्यार्थी मित्रो, हवे आपने मकाई विशे माहिती मिलविये, मकाई, मकाई ए धान्य खरिफ पाक छे, डांगर अने घंपछी, विश्वमा मका मकाईनू सवथी वधू वावेतर थाई छे, मकाईनो पाक डुंगराल विस्तारों मा वधू थाई छे, अने त्याना लोकोनो मुख्य खोराग छे, मकाईमा मुख्यत्वे स्टार्च, तेल, प्रोटीन, बायो फ्यूल जिवा घटको होवा थी, तेनो अउध्योगिक पैद आरवाली जमीन माफक आवे छे, पचास थी सो सेंटिमीटर वर्साद, एकविस अंच थी सत्याविस अंच सेल्सियस तापमान अनुकूल गणाय छे, पशु आहार, धानी, अने मकाईना तेलनो उप्योग वधी रहो छे, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प लाश्मीर, हिमाचल प्रदेश, करनाटक, अने आंधर प्रदेश, वगेरे तेना मुख्य उत्पादक राजियो छे, गुजरात माँ पंच महाल, दाहोद, साबर काठा, अने अर्वल्ली माँ मकाईनू वधू वावेतर थाए छे, विद्यार्थि मित्रो, हवे आपने कठो शाकाहरी लोको माटे, कठोल ए प्रोटीननों मुख्य स्रोत छे, तुवेर, मग, चना, वटाना, वाल, मठ, अडद, वगेरे कठोल पाक गणाये छे, तुवेर, अडद, मग, मठ, ए खरीफ पाक छे, चना, वटाना, अने मसूर, रवी पाक छे, वधू वर्सादवाडा विस्तारों सिवाई, लगभग बधाज राज्यों माँ कठोल नू वावेतर कराये छे, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महरास्ट्र, ओडिशा, बिहार, आधर प्रदेश वगेरे तेना मुख्य उत्पादक राज्यों छे, गुजिरात मा तुवेर नू वडोदरा जिल्ला मा, मग, मठ, कच जिल्ला मा, अने अडदनू पाटन जिल्ला मा, सवथी वधू वावेतर थाये छे, कठोलना पाक द्वारा नाइट्रोजननू जमीन मा पुनह स्थापन थाये छे, तेथी धान्य पाक साथे के अन्य धान्य पाको बाद जमीननी फल्दुरुपता जाडववा कठोलनू आंतर पाक तरीके वावेतर थाये छे, तेली बिया, मगफडी, तल, सोयाबिन, एरंडा, सरसव, सूर्यमुखी, अलसी, वगेरे तेली बिया गणाये छे, भारतिय भोजन मा तेलनू खुबज महत्वनू स्थान छे, तेली बिया माथी, खाध्य तेल उप्रांत, दाणा माथी तेल काढ़ी लिधा पछी, वधतो खोड, पशुओना खोराक, अने सेंद्रिये खातर तरीके वपराये छे, विध्यार्थी मित्रो, हवे आपने मगफळी विशे माहिती मिडविये, मगफळी, मगफळी ए तेली बिया पांक मां महत्वनू स्थान धरावे छे, मगफळी ना पाक ने, काली, कसवाली, गोराडू, अने लावा नी रेत मिश्रित, पाणी न भराई रहे तेवी जमीन, 20-25 अंश सेल्सियस तापमान, 50-30 सेंटिमीटर वर्साद अनुकूल आवे छे, मगफळी पाक, खरीफ अने सींचाईनी सगवड होई, त्या उनालू पाक तरीके पण ववाई छे, गुजरात, आंधर प्रदेश, तमिल नाडू, अने महरास्ट तेना मुख्य उत्पादक राजियो छे, मगफळी उत्पादन मा, विश्वमा भारतनों चीन पछी बीजो क्रम छे, देशमा कुल मगफळी उत्पादन मा, गुजरात राज्य प्रथम क्रमे छे, जुनागड, गीर, सोमनात, अम्रेली, राजकोट, भावनगर, वगेरे जिल्लाओ मा, मगफळी ववाई छे, अपने तल विशे माहिती मिलवी, तल, सदियोथी भारत मा, तलना तेनलों वप्राश थाई छे, उत्तर भारत मा, ते वर्साद पर आधारित, खरिफ पाक छे, दक्षिन भारत मा, रवी पाक तरीके, अने क्यारेक, जायद पाक तरीके पन ववाई छे, लगभग बधाज राज्यों मा, तेनू ववावेतर थाई छे, बधा तेली बिया मा, तल, सवथी वधु तेलनू प्रमान धरावे छे, दुनियाना लगभग दरेक भाग मा, खाद्य तेल तरीके तेव प्राय छे, गुजरात, तमिल नाडू, पश्चिम बंगाल, करनाटक, अने मध्यप्रदेश, मुख्य उत्पादक राज्यों छे, गुजरात समग्र देश मा, तलना उत्पादन, अने वावेतर विस्तार मा, प्रथम क्रमे छे, गुजरात मा, तलनू सौथी वधु वावेतर, बनास काठा जिल्ला मा, थाये छे, भारत, विश्व मा, तलनी, सौथी वधु निकास करतो देश छे, विध्यार्थी मित्रो, हवे आपने सर्सव विशे माहिती मिलविए, सर्सव, सर्सव ए रवी पाक छे, उत्तर भारतनों महत्वनों तेली बियां पाक छे, सर्सव नाबीज, अने तेना तेल ने, अउशधीय, तेमज खाद्य तेल तरीके उप्योग मा लेवामा आवे छे, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाना, पश्चिम बंगाल, गुजरात, अने मध्य प्रदेश, तेना मुख्य उत्पादक राजियो छे, हवे आपने, नालियर विशे माहिती मेळविये, नालियर, नालियर ए दरिया किनारानी, गरम अने भेजवाली आबो हवा, तथा क्षार वाली जमीन मा थतो, बागायती पाक छे, भारत मा, करणाटक, केरल, तमिल नाडू, अंदमान निकोबार मा, नालियर ना बगी चा आवेला छे, गुजरात मा, दरिया किनाराना विस्तारों मा पण, नालियर नू वावेतर करवामा आवे छे, ओची उन्चाई धरावती, अने वधु उत्पादन आपती नालियर नी जातो, विक्सा वामा आवी छे, दक्षुन भारत मा, नालियर ना कोपराना तेल, इटले के कोपरेल नो, खाद्य तेल तरीके उप्योग थाये छे, तेमज नालियर नू पाणी, स्वास्थे वर्धक पीना तरीके उप्योगी छे, विद्यार्थी मित्रो, हवे आपने एरंडा विशे माहिती मिलवी, एरंडा, एरंडा एटले के दिवेला, ते खरीफ अने रवी पाक छे, एरंडा ना वैश्विक उद्पादन मा भारत, चौंसट टकाना हिस्सा साथे मोटो उद्पादक देश छे, त्यारबाद अनुक्रमे, चीन अने ब्राजिलनों क्रम आवे छे, भारतना कुल उद्पादनना लगभग एशी टका उद्पादन गुजरात मा थाये छे, आव प्रांत आंधर प्रदेश अने राजस्थान वगेरे तेना उद्पादक राजियों छे, गुजरात मा बनास काठा, पाटन, साबर काठा, राजकोट, जुनागड, अम्रेली, वगेरे जिल्लाओं मा तेनों पाक वत्ते ओछे अंशे लेवा मा आवे छे, आव प्रांत वर्तमान समय मा कपासिया, सूर्य मुखी, डांगर अने मकाईना तेलनों खाध्य तेल तरीके वपराश वधी रहयों छे, विद्यार्थी मित्रो, हवे आपने पीणा विशे माहिती मेलविये, जेमा सवप्रथम चा विशे जानिये, पीणा, चा, चा ए उष्ण, अने सम्षितोष्ण कटी बंधिय छोड़ छे, तेना छोड़ना पांदड़ा, अने कुमली कुमपड़ोंने प्रक्रिया करी, तेनी चानी भुकी, के पत्तीनों पीणा तरीके उप्योग थाई छे, चीन पछी भारत चानू सवथी वधू उत्पादन करे छे, श्रिलंका, चीन, अने भारत चानी निकास करता मुख्य देशो छे, चाना पाक माटे पाणी सहलाई थी वही जाए, तेवी ढोलाव वाली, अने लोह तत्व वाली जमीन, 20-30 अंश सेल्सियस तापमान, अने 200 सेंटीमिटर सुधीनो वर्साद वर्ष भर जाप्टा रूपे वरस्तो रहवो जरूरी छे, भारत माँ चा, असम, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड, उत्तरप्रदेश, तमिल नाडू, करणाटक माँ वधू थाई छे, असम अने पश्चिम मंगाल, देशनी पंचोतिर टका चानू उत्तपादन करे छे, चाना छोड पर्थी पत्तियोंने, कुशलता पुर्वक चूटवामा आवे छे, विद्यार्थी मित्रो, हवे आपने कॉफी विशे चर्चा करिये, कॉफी, कॉफी ना पाक ने, पहाडी पर सूर्यनों सीधों तड़को न पड़े, ते रिते कोई मोटा व्रुक्षनी चाया मा उचेर्वामा आवे छे, कॉफी ना पाक ने, 150 थी 200 सेंटिमीटर वर्साद, अने 15 थी 28 अंच सेल्सियस तापमान, अने पर्वतिय धुडाव वाली जमीन अनुकुल आवे छे, भारत मा, करणाटक, केरल, अने तमिल नाडू मा, कॉफी वधारे थाए छे, करणाटक नो कुर्ग प्रदेश, कॉफी ना उत्पादन माटे जानी तो छे, कॉफी ना फणने एकठा करी ने, तेना बीज काढ़ी, तेने प्रक्रिया करी, दली ने, तेनो पीना तरीके उप्योग लिदार्थी मित्रो, हवे आपने कोको वीशे जाणिये, कोको, कोको वरुक्ष ना फढ़ना बीज माती, कोको तैयार करवामा आवे छे, कोको, ए पेए पदार्थ चे, तेमा थी चोकलेट पन बनावामा आवे छे, तेने गरम अने भेजवाली आबो हवा, अने वधू वरस जरूर पड़े छे। आफ्रिकन देशो तेना मुख्य उत्पादको छे। कोको नू वावेतर अने उत्पादन भारत ना केरल, करनाटक, आंध्र प्रदेश अने तमिल नाडू मा वधी रहूं छे। रोकडिया पाक, कपास, कपास एक खरिफ पाक छे। भारत अने गुजरात मां मुख्य रोकडिया पाक तरीके कपास अगत्यनू स्थान धरावे छे। विश्व स्थरे भारत कपास ना उत्पादन, वप्राश अने निकास मां बीजा क्रमे छे। कपास ना छोड पर्थी रूनू उत्पादन मिलवामा आवे छे। आ रू भारत मां सफेद सोना तरीके ओडखाये छे। आ उप्रांद कपास यानू तेल, खाध्य तेल तरीके अने कपास या अने खोड दूधाला पशुओना दान तरीके वप्राये छे। कपास ने लांबो समय भेज संग्रही शके तेवी लावानी काली अने खनीज द्रव्यो वाडी जमीन, गरम अने भेजवाडी आबो हवा, विस्थी 35 अंश सेल्सियस तापमान अने 30 सित्तिर सेंटिमीटर वर्साद अनुकुल आवे छे। कपास ना पाक नो समय गालो 6 ती 8 मास नो हए छे। हिम थी कपास ना पाक ने नुकसान धाये छे। भारत मा गुजरात, महरास्ट्र, तेलंगाना, करनाटक, आंधरप्रदेश, हरियाना, राजस्थान, पंजाब, तमिल नाडू अने ओडिशा वगेरे मुख्य उत्पादक राजियो छे। गुजरात ना खेडू तोए बीटी कपास ना बियाराणने अपनावी लेता वावेतर, विस्तार, उत्पादकता, कुल उत्पादन तथा गुणवत्तामा गुजरात राज्य समग्र देशमा प्रथम क्रामे छे। गुजरात मा सुरेंद्र नगर, राजकोट, वडोद्रा, अम्दावाद, साबरकाठा, महसाना, बोटाद, भरुज, खेडा, सूरत, पंच महाल, अम्रेली, भावनगर, पाटन वगेरे जिल्लाओ मा कपास नू वधू उत्पादन थाये छे। विद्यार्ति मित्रो हवे आपने शेरडी विशे माहिती मिळविये। शेरडी, शेरडी भारतनो एक मुख्य पाक छे। विश्वमा वावेतर नीद्रस्टिये शेरडीनु सवथी वधू वावेतर भारत मा थाये छे। उत्पादन मां ब्राजिल पछी भारतनों बीजो क्रम छे शेरडी माथी खांड, गोल, खांड सरी अने इथिनोल बने छे शेरडीना पाक माटे मुख्यत्वे, लावाईक, नदियोंना कालीक आपनी फल्द रुप जमीन, गरम अने भेजवाली आबो हवा 217 अंच सेल्सियस तापमान, 3500 सेंटीमीटर वर्साद जरूरी छे उच्छा वर्साद वाला विस्तार माँ सिंचाय थी आ पाक लेवाई छे भारत माँ उत्तर प्रदेश, महरास्ट्र, तमिल नाडू, करनाटक, आंध्र प्रदेश, गुजरात वगेरे शेरडी पकवता मुख्य राजियों छे शेरडी ना वावेतर माँ उत्तर प्रदेश, मौकरे छे परन्तु खांड उत्पादन माँ महराष्ट प्रथम क्रमे छे गुजरात माँ दक्षिन गुजरात अने सवराष्ट माँ शेरडी वधु थाई छे विद्यार्थी मित्रो हवे आपने शण विशे माहिती मिलविए शण शण ना उत्पादन मा भारत हाल प्रथम क्रमे छे शण ना रेसाने गोल्डन फाइबर कहे छे शण माथी कंतान, कोथला, सादडी, दोरडा, थेलियो, पगरखा हस्त कला कारीगरी ना नमूना वगेरे बने छे शण उद्योग मा भारतनी बांगलादेश ना सस्ता श्रम साथे हरिफाई छे शण ना पाक ने नदियों ना मुखत रिकोन प्रदेश नी जया दर वर्षे नवों कांप पत्रातो होई तेवी फल्द्रूप जमीन, गरम अने भेजवाली आबू हवा 30-40 अंश सेलसियस तापमान अने 100 सेंटिमीटर करता वधु वर्साद जरुरी छे भारत मा पस्चिम बंगाल मा गंगाना मुखत रिकोन नो प्रदेश असम, बिहार, ओडिशा अने उत्तर प्रदेश मा शणनु उत्पादन वधु थाए छे विद्यार्थी मित्रों हवे आपने तमाकु विशे माहिती मिलविये तमाकु तमाकु खरिफ पाक छे तमाकुना पाक माटे रिताल गोराडु जमीन विस अंच सेल्सियस जिटलू तापमान अने 100 सेंटिमीटर जिटलो वर्साद वधु माफक आवे छे तमाकुना पाक माटे आबोहवा करता जमीन वधु निरणायक परिबल छे चीन, ब्राजिल, भारत अने अमेरिका विश्वना तमाकु उगाडता अने निकास करनारा मुख्य चार देशो छे भारतमा गुजरात, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश अने करनाटक तमाकु पकवता मुख्य राजियो छे गुजरातमा खेडा जिल्लामा, चरोतर ना प्रदेश उप्रांद, आनंद, महसाना, वडोद्रा, पंच महालमा वधु वावेतर थाए छे भारतमा कुल बीडी तमाकु उत्पादनमा, एशी टका गुजरातमा थाए छे तमाकुनों उप्योग, गुटखा, बीडी, सिगारेट, छिकणी, वगेरे बनावामा थाए छे तमाकुनु सेवन आरोग्य माटे हानी कारक छे तमाकु गुटखा पर प्रतिबंध मुकुनार, सिक्किम प्रथम राजिय छे विद्यार्थी मित्रो, हवे आपने रबर विशे माहिती मिढविये रबर लेटेक्स कुलना रबर ना व्रुक्ष माथी जरता दूध माथी इटलेकेक शिर माथी रबर तैयार थाए छे रबर ना बगी चा माथी एकत्र करेल दूध मा एसिटिक एसिड मिढवी ने धीमा तापेक गरम करी ने रबर मनावाए छे जनो उप्योग, टायर ट्यूब जेवी अनेक अउध्योगिक पैदाशों मा थाए छे गरम अने भेजवाली आबो हवा वधू वर्सादवाला विस्तारों मा रबर नी बागायती खेती करवामा आवे छे विश्व मा रबर उत्पादन मा मलेशिया प्रथम क्रमे छे भारत नू मुख्य उत्पादक देशों मा समावेश थाए छे भारत मा केरल, तमिल नाडू, करनाटक, असम अने त्रिपूरा रबर नू उत्पादन करता मुख्य राजियों छे अउशधिय अने मसाला पाक जीरू, वर्याली, इसब गुलना उत्पादन मा विश्वमा गुजरात प्रथम स्थाने छे आ उप्रांद, धाणा, मेथी, राई, सुवा, अजमाना उत्पादन अने निकास मा भारत मौकरे छे विश्वना कुल मसाला उत्पादन मा भारतनों हिस्सों लगभग 35 टका जिटलो छे भारतना काला मरी, तज, लविंग, वगेरेनी मांग, देश विदेश मा खुबज रहे छे गुजरात मा अश्वगंधा, तुलसी, करियातु, मींधी आवल, सफेद मुसली, मधुनाशिनी, अशोक, गर्मर, लिंडी पिपर, गलो कुवार पाठु, वगेरे अउशधिय पाको, तेमज सुगंधित पाको मां, फुदीनो, मैंथौल, पाम रोजा, लेमन ग्रास नो समावेश करी शकाए फडो, शाकभाजी, अने फूलोनी खेती विश्वमा फडोना उत्पादन मां भारत, चीन पछी बीजाक्र में छे भारत मां केडा, कैरी, सफर्जन, द्राक्ष, नासपती, नारंगी, वगेरेनी खेती थाए छे केडा, तमिल नाडू, गुजरात, अने महराश्ट्र माँ, तो सफर्जन, जम्मु कश्मीर, हिमाचल प्रदेश माँ, तथा द्राक्ष, उत्तराखंड, महराश्ट्र, हिमाचल प्रदेश, जम्मु काश्मीर, पंजाब, तमिल नाडू, अने आंधर प्रदेश माँ थाए भारतमा द्राक्ष्णों उत्पादन मांग करता ओचुं होवा थी अफगानिस्तान, पाकिस्तान अने अस्ट्रेलिया थी आयात करिये छिए आ उप्रांत विविद शाक भाजीनी खेती पन थाई छे फूलोमा गुलाब, जुई, मोगरो, गलगोटा, वगेरेनी खेती थाई छे विद्यार्थि मित्रों आम भारतमा विविद प्रकार ना पाक थाई छे क्रुशीमा टेक्निकल अने संस्थाकिय सुधारा पहलाना जमानामा दातरडू, कोदाली, पावडो, ओरणी, हल गाडू जेवा टाच्या अने साधा साधनों वडे खेती कारे करवामा आउतुं हवे एमा आधुनिक उपकरणों पग बैसारों करयो छे जे पाईकी ट्रेक्टर, ट्रेलर्स, रोटा वेटर सौथी सामान्य छे आउप्रांत घौनी कापणी माटे, प्रथम थ्रेसर, अने त्यारबाद हार्वेस्टर जिवा अत्याधुनिक उपकरणों वप्रावा लागया छे आउप्रांत रासायनिक खातरों, हाईब्रिड बियारणों, बीटी बियारणों, जन्तु नाशक दवाओ, तेमज टपक सिंचाई, ग्रिन हाउस वगेरेनों वप्राश वध्यों छे टेकनिकल सुधारा, भारत माँ खेती ख्षित्रे, बियारण, खातर, अने खेत साधनों माँ आवेला परिवर्तन टेकनिकल सुधारा तरीके गणाई छे सिंचाई माटे खेडूत, पहला कौस, रहेट नों उप्योग करतो, आजे सबमर्सिबल के मोनो ब्लोक पंप, सोलर पंप, टपक सिंचाई, अने फुवारा पद्धती नों उप्योग करतो थयो छे रासायनिक खातरो, DAP, एटले के, डाय एमोनिया फोसफेट, NPK, एटले के, नाइट्रोजन फोसफरस अने पोटाश, यूरिया, तेमज जैविक खातरो, एटले के, बायो फर्टिलाइजर, प्रवाही जैविक खातर, बायो टेक बियारनों वगेरेनों उप्योग थाई छ खेडूत, पाक संरक्षन माटे, जन्तु नाशक दवाओ, अने जैविक नियंत्रक, एटले के, बायो कंट्रोल नों उप्योग करतो थायो छे सरकार द्वारा खेडूतोंने, रेडियो, टीवी, वर्तमान पत्रो, डीडी किसान चैनल, मुबाइल पर किसान SMS, टोल फ्री नंबर, 1800-18-1551, किसान कॉल सेंटर, सरकार ना खेडूत वेब पोर्टल, आई खेडूत, तथा, एगरी मार्केट जेवी, मुबाइल एप द्वारा सतत माहिती, नवी तक्नीकों, अने मार्क दर्शन पूरूं पड़ाये छे, ग्राम विस्तारों मा, क्रुशी संशोधनों, अने नवी तक्नीकोंनों प्रचार प्रसार, ग्राम सेवकों द्वारा, खेडूतों सुधी पहुँचाडाये छे, सरकारे दरेक जिल्ला मथके, खेडूत तालिम किंद्रनी स्थापना करी छे, जेमा खेडूतोंने प्रशिक्षित कराये छे, गुजरात मा क्रुशी मेळाओ द्वारा, खेडूतोंने अध्यतन माहिती, अने मार्क दर्शन पाये छे, दरेक राज्यमा, क्रुशी युनिवर्सिटी स्थापना करवामा आवी छे, गुजरात मा दांती वाडा, जुनागड, आनंद, अने नवसारी खाते क्रुशी युनिवर्सिटी यो स्थापवामा आवी छे, तेओ खेती क्षित्रे नवा संशुधनों करे छे, अने क्रुशी विदों तैयार करे छे, आ उप्रांत, TARE, Department of Agricultural Research and Education वगेरे संस्थाओ, राष्ट्रिय कक्षाय कारे रच्छे, संस्था की ये सुधाराओ, भारत मा जमीन मालेकी, खेत धिराण, अने खेत पैदाशना वेचाण अंगे थैला सुधारा, संस्थान गत सुधारा गणाये छे, सरकारे जमीन दारी प्रथा नाबूद करी, खेडुतोंनू शोषण अटकावियों छे, खेडे तैनी जमीनना काईदा द्वारा, खेडिनार ने जमीन मालेकीनो साच्चो हक आपयो छे, जमीन टोच मर्यादाना काईदा द्वारा, जमीन मालेकीनी असमानता दूर करेल छे, किसान क्रेडिट कार्ट द्वारा, अन प्रधान मंत्री पाक वीमा योजना द्वारा खेडुतोंने खेती पाकोंनू वीमा की ये रक्षण पूरुपाडवामा आवे छे। प्रधाकी ये जोगवाई करी, खुली हराजीनी प्रक्रिया व्यापक बनावी छे। अहीं आपेली संस्थाओ कारे रच्छे। एक, भारतिय राष्ट्रिय क्रुशी सहकारी विपनन संग, नेशनल अग्रिकल्चरल कोपरेटिव मार्केटिंग फेडरेशन अफ इंडिया, NAFED बे, गुजरात तेलिबिया उत्पादक संग, गुजरात कोपरेटिव ओयल सीट्स ग्रोवर्स फेडरेशन, GROFED त्रोण, राष्ट्रिय डेरी विकास निगम, नेशनल डेरी डेवलोप्मेंट बॉर्ड, NDDB हरियाली क्रांती आपना देश मा, उग्णिसो साहिटना दशका मा, क्रुशिक शित्रे हरियाली क्रांती सरजाई ते पहला एवो समय गालो हतो, कि जारे देश मा, अनाजनी तिव्र अचत प्रवर्थती हती एक मुख्य क्रुशि प्रधान देश ने, अनाजनी आयात करवी पड़ती हती आवी परावलंबी परिस्थिती सामे, देश जजुम तो हतो बियारनी सुधारेली जातो, रासायनिक खातरोंनो वधेलो उप्योग देश ना खेडुतोंनो प्रचंड पुरुशार्थ विज वित्रणनी व्यापक व्यवस्था सिंचाईनी सवलतों मा थैल सुधारा, वगेरे परिबलो थी क्रुशिक शित्रे उतपादन मा थैल असाधरन वधाराने, हरियाली क्रांती इटले के, ग्रीन रिवोलुशन तरीके उलक्वामा आवे छे हरियाली क्रांती नो मुख्य उद्देश हतो, क्रुशी उपज मा वधारो करवो खेडुतोंने वधु प्रमाल मा रासाइनिक खातर अने कीट नाशकोंनो उप्योग करवा माटे प्रेरित करवामा आवे अने क्रुशी उपज मा वधारो करवाना लक्षने हासल करवामा सफल तापण मली हरियाली क्रांती थी घौँ अने डांगर ना पाक मा विक्रम जनक उत्पादन थयूं छे देश मा पहला जिया खाद्य अन्न नी अचत हती त्या आजे अनाजना पर्याप्त भंडारो छे एक समय भारत मा दुशकाल समयांतरे अनुभवातो प्रकोभतो हरियाली क्रांती पछी तेनी खास असर जुआ मली नथी अनाजना बफर श्टोक ने कारणे दुशकाल के अचतनी परस्थितीनों सरलताथी सामनों करी शकायो छे अन्नक्षित्रे देशनु स्वावलंबन ए हरियाली क्रांती नी सीमा चिहन रूप अइतिहासिक सिध्धी छे आजे रोकडिया पाकोनु वावेतर वधता कठोल अने धान्य पाकोनु वावेतर तथा उत्पादन घटियूं छे अने एकज पाकनु पुन्द्रावर्तन थता जमिन्नी फल्द्रूप तापन घटी छे विश्वना देशोय क्रुषिक्षेत्रे उन्नत टेक्नलोजी नो उप्योग करीने जे प्रगती साधी छे त्यां सुधी पहुच्वामा आपने बीजी हरियाली क्रांती माटे सज्ज थवूं पडशे भारतिय अर्थ कारण मा क्रुषेनु योगदान खेती भारत मां मुख्य व्यवसाई छे आजादी समये क्रुषिक्षेत्रे जे भारन हतूं ते हवे थोडुक ओछु थयूं छे तेम छता हजू पण अर्थ तंत्रमा तेनु महत्वनु योगदान छे ते देशना लगभग अडधो अडध लोकोंने रोजगारी पूरी पाड़े छे क्रुषिक्षेत्र देशना कुल घरेलू पैदाशनों लगभग जीडीपी सत्तर टका हिस्सो धरावे छे भारतनी महत्वनी क्रुषि पैदाशो चोखा, घं, तेली बिया, कपास, शन, चा, शेरडी, तमाकू, बटाका वगेरे छे अने तेनी निकास माथी विदेशी हुंडिया मन प्राप्त थाई छे खेद पैदाशना उत्पादन मा विश्व भर्मा भारत बीजा स्थाने छे सुत्राव कापड, खांड, कागळ, तेल, वगेरे उद्योगों, तथा खाद्य सामगरीने लगता प्रसंसकरण उद्योग माटे काचो माल पण खेटी माथीज उपलध बने छे क्रुशी, भारतना लोकोंने खोराग पूरो पाड़े छे जोके अनियमित अने अनिश्चित वर्साद अने सींचाईनी अल्प सगवणने कारणे खेती क्षित्रे वैश्विक बजार मा भारतनों देखाओ, सातत्य पूर्ण रहो नथी अनाज सनरक्षन आजे कोईपण देश माटे, अन्न सुरक्षा जरुरी छे जो अनाजनी मांग वधती जती होई, अने अनाजनी मूटा पाए आयात करवी पडती होई तो ते देश माटे तेनी राजकिये स्वतंद्रता जोखम मां मुकाई शके छे हरियाली क्रांती ने लिधे, आपने अनाज उत्पादन मां स्वावलंबी बनेया छिए अनाज उत्पादन ना वधारा साथे साथे, देशनी वस्ती मां पण वधारो थयो छे 1951 मां देशनी वस्ती, आशरे चत्रिस करोड दस लाखनी हती जे आजे 125 करोड थी वधू छे, तेथी अनाज नी मांग पण वधी छे तेम छता आपना देश मां छिल्ला पांच वर्षों मां अनाज नू उत्पादन वधियों छे 1951 मां भारत मां 51 करोड टन अनाज उत्पादन थयों हतूं जे वधी ने 2034 मां विक्रम जनक 265.04 करोड टन थयों छे, आजे आपनी पासे एटनू अनाज छे के देश नी नियूनितम जरुर्याद पूरी करी शकाई, आ भंडार टकावी राखवो अने तेमा वधारों करवो आवश्यक छे अनाज नो बफर स्टॉक उभो करी ने दुशकाळ के ओछा अनाज उत्पादन समय अनाज नी तंगी अटकावी शकाई अनाज ना गोदामों मा रहल अनाज ने साचववानी वैग्णानिक पध्धतियों अपनावी ने अनाज नो बगाड थतो अटकावी शकाई आ अनाज हजारों गरीब परिवारों ने विना मूल्ली आपी ने भुख मिटावी शकाई अनाज नो बगाड अटकावो ए समय नी ताती जरुरियाच छे अनाज ना संग्रहन अने प्रबंधन नी व्यवस्था सुधरड करवी अत्यंत आवश्यक छे सरकारे खाद्य सुरक्षा काईदा द्वारा एटले के फूड सिक्यूरिटी एक्ट द्वारा गरीबो सुधी अनाज वित्रण करवानी जो गवाई करी ने एक सारी शरुवात करी छे भारतनी खेती पर वैश्वीकी करणनी असर भारतनों खेडूत तेनी खेत पेदाशने वैश्वीक बजारमा वेचीने नफों मिलवी शके एवा उद्देशती खेती क्षित्रे वैश्वीकी करणनी नीती अमलमा मुकाई छे वैश्वीकी करणने लिधे खेती क्षित्रे किटलाक परिवर्तनों आवया छे खेती पाकोंने निकास के आयात करवा माटेनी प्रक्रिया सरल कराई छे गुजरात माथी कपास, मर्चा, तल, चिनना बजार मां अने विश्वना विविद फडो भारतना बजार मां मलता थाया छे विश्विकी करण थी भारत मां बहु राष्ट्रिय कम्पनियों द्वारा वेच्वामां आवता मोंगा भावना जेनेटिकली मोडिफाइड बीटी बियाराणों आव्या एना लिधे खेती खर्चाल बनी छे जोके कपास अने मकाई मां तेना थी उत्पादन मां वधारो थयो छे आयात सरल थता घर आंगने आपना कुरुशी उत्पादनोंने स्परधानों सामनों करवो पड़े छे केटलाक उत्पादनोंने वईश्विक बजार प्राप्त थता तेमना पेटन्ट रजिस्ट्रेशन नी जरूर उभी थाई छे विश्वना बजार मा आपनी गुणवत्ता सभर कुरुशी पैदास्तनी पेटन्ट देशना नामे नोंधावी जरुरी छे भारते कुरुशी क्षेत्रे वईश्विक बजारों मा थतीस परधानों सामनों करवा नवी टेकनोलोजी अपनावी गुणवत्ता पर ध्यान केंद्रित करवूं पड़शे कुरुशी क्षेत्रे जोडायला लोकोंनी आर्थिक उन्नती अने सध्धर्ता वधार्वा आयोजन बध पगला भरवा पडशे वधती जती वस्ती अने भविश्यमा वधनार कुरुशी पैदाशोंनी मांग साथे आर्थिक प्रगतीनी विकास कुछ जालवी राखवा बीजी हर्याली क्रांती माटे नकर व्युहरजना गोठवी जरूरी छे